साथियों नमस्कार, जय हिंद। छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक भर्ती 2023 का एकमात्र चैनल यूट्यूब जो फ्री में तैयारी करा रही है वो है हमारी, और इसके साथ आप जुड़ चुके हैं। पिछली क्लास में हम लोगों ने जो टोटल टोटल दो टॉपिक कंप्लीट किया हुआ है, इस वाले पोर्शन को तो हम कंप्लीट कर ही चुके हैं। अभी हम लोग जो कर चुके हैं इस पोर्शन में अंदर जो नाबार्ड का पोर्शन है वो कंप्लीट हो चुका है और ये सहकारी बैंकों की संरचना समाप्त हो चुकी है। आज आप लोगों के लिए एक अलग से चैप्टर लेके आए हैं, वो है निक्षेप बीमा और प्रत्यक्ष गारंटी नियम, ठीक है ना। जो क्रेडिट सोसाइटी है वो कैसे काम करती है वो वाली चीज़, ये वाला निगम आप लोगों के नॉलेज में है, तो इसको मैं आप लोगों को एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का अध्याय ज़्यादा लंबा नहीं है, बहुत छोटा सा अध्याय है, प्यारा सा अध्याय है। केवल फैक्ट वाइज इसको याद रखना है, फैक्ट फैक्ट फैक्ट, यहाँ से केवल फैक्ट पूछा जाएगा। 25 नंबर में आप लोगों को इसका एक ना एक प्रश्न देखने को मिलेगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं आज का अध्याय। सबसे पहले देखते हैं इसके परिचय के बारे में। आ, परिचय से पहले आप लोगों को, कुछ लोगों को इसका इतिहास इतिहास जानने का इच्छा होगा, तो मैं इतिहास इतिहास बता देता हूँ। यहाँ पे देखो इतिहास इतिहास जो है ना, ये मैंने लास्ट में लिख रखा है। ये इतिहास हालांकि काम का नहीं है, लेकिन अगर इससे प्रश्न आ गया तो आप लोगों का छूटना नहीं चाहिए। ये चीज़ मैं आप लोगों को पीडीएफ में प्रोवाइड कर दिया हूँ, आप लोगों को जो नोट सेक्शन है वहाँ पे दिया है, है ना। और ये आप लोगों के सामने रखा भी है, ये पूरा जैसा का तैसा। तो ये हिस्ट्री मैं आप लोगों को नहीं पढ़ाऊँगा, ये हिस्ट्री आप लोगों को स्वयं से पढ़ना होगा, जिनको इच्छा है कि इसके अंदर क्या क्या चीज़ होता है ये चीज़ जानना है तो। बाकी मैं आप लोगों को जो क्रेडिट के अंदर जो प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जो क्रेडिट गारंटी अधिनियम है उसके अंदर जो क्रेडिट जमा बीमा और क्रेडिट गारंटी निगम है उससे जो प्रश्न आ सकते हैं वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है। इसके परिचय में देखें तो वर्ष 1978 में जमा बीमा निगम तथा credit guarantee corporation of India limited के विलय के बाद ये चीज़ आया, deposit insurance and credit guarantee corporation, है ना। जमा बीमा और क्रेडिट गारंटी निगम दो जगह से आया है, एक जमा बीमा निगम और दूसरा credit guarantee corporation of India limited को विलय किया गया है। कब विलय किया गया है? 1978 में विलय किया गया है, ठीक है। ये भारत में बैंकों के लिए जमा बीमा और ऋण गारंटी के रूप में कार्य करने वाली संस्था है। जमा बीमा और ऋण गारंटी के लिए कार्य करने वाली संस्था है। तो जमा होता है उसका भी बीमा होता है क्या? हाँ, उसका भी बीमा होता है। मान लीजिए आपके बैंक को किसी प्रकार की कोई क्षति पहुंच गई, जैसे कुछ दिन पहले ही मैंने देखा था कि बैंक ऑफ बड़ौदा का ही है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो किसी ने सहकारी सोसाइटी के उसमें, सॉरी, किसी ने अपने बैंक लॉकर में पैसे रखे थे, वो चीज़ वो चीज़ वहाँ पे क्या हो गए कि जल गए, है ना। तो जल गए तो फिर अब उस केस में कैसा होगा, अगर कोई बैंक का कोई चीज़ प्रॉपर्टी नुकसान हो गया तो अब आपने तो वहाँ पे पैसा जमा किया है तो आपको वो चीज़ मिलना चाहिए। तो इसी चीज़ को इंश्योर करती है जो है जमा बीमा, डिपॉजिट इंश्योरेंस, है ना। आपने जो जमा किया है वो आपको मिलेगा ही मिलेगा। ये चीज़ को निर्धारण करने वाली संस्था है वह है जमा बीमा और क्रेडिट गारंटी निगम, ठीक है। चलिए तो अब आगे देखते हैं।
भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा संचालित और पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है ये, ठीक है ना। ये भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा संचालित है और ये पूर्ण स्वामित्व, सरकार की पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी है। इसके अतिरिक्त इसमें और कुछ भी ध्यान नहीं रखना। इसका जो पूरा हंड्रेड परसेंट जो शेयर है ये गवर्नमेंट ऑफ india के पास है, कोई किसी और के पास नहीं है। इसका जो संचालन है वो भारतीय रिजर्व बैंक स्वयं करता है, है ना। इसके सहायक, इसकी सहायक कंपनी के रूप में कार्य करता है, ठीक। चलिए यहाँ पे आप लोग जमा बीमा को समझ लीजिए और क्रेडिट गारंटी को समझ लीजिए। जमा बीमा क्या है? कोई बैंक वित्तीय रूप से विफल हो जाता है या उसके पास जमाकर्ताओं को भुगतान करने के लिए पैसे नहीं होते हैं तथा उसे परिसमापन के लिए जाना पड़ता है, तो यह बैंक, तो यह बीमा बैंक जमा हो, को होने वाले नुकसान के खिलाफ एक सुरक्षा कवर प्रदान करता है। कोई बैंक बर्बाद हो गया, दिवालिया हो गया, तो वहाँ पे जो क्रेडिट जो जमा है उन लोगों के लिए ये चीज़ हेल्पफुल रहता है, ये चीज़ बोल रहा हूँ, ठीक है। यही चीज़ मान लीजिए उस किसी बैंक को किसी प्रकार की क्षति पहुँचती है तो उसके जो जमा करता है उनके हित को साधने के लिए, उनके हित को सुरक्षित रखने के लिए जमा बीमा का इन्वेंशन हुआ। क्रेडिट गारंटी क्या है? ऐसी गारंटी जो लेनदार को उस स्थिति में एक विशिष्ट उपाय प्रदान करती है जब उसका देनदार अपना कर्ज वापस नहीं करता है, ठीक है ना। ये क्या है कि किसी ने अगर कर्ज नहीं लौटा पा रहे हैं तो फिर उस केस में क्या होगा? क्रेडिट की, क्रेडिट दे दिया तो फिर उस केस में फिर बैंक का क्या होगा? बैंक तो लोगों से पैसा ले रहा है और लोगों को पैसा दे रहा है, है ना। लोग जमा करते हैं उसी को ऋण के रूप में प्रदान करता है बैंक। तो ये चीज़ देख रहे हैं कि जो ऋण प्रदान किया जा रहा है, ये ऋण प्रदान करने के बाद फिर अगर कोई वापस नहीं देगा तो फिर उसको क्या करना है? अब इंसान को मार तो सकते नहीं ना, तो उसका क्या करना है, ये चीज़ यहाँ पे क्रेडिट गारंटी के अंतर्गत ये चीज़ शॉर्ट आउट की जाती है, ठीक है। तो अब देखते हैं कि जमा बीमा और क्रेडिट गारंटी निगम का कवरेज क्या है, मतलब ये क्या क्या चीज़ को कवर करता है। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, स्थानीय क्षेत्रीय बैंक, भारत में शाखाओं वाले विदेशी बैंक, है ना, और सहकारी बैंकों सहित अन्य बैंकों को इस जमा बीमा कवर लेना अनिवार्य होता है, ठीक है। कोई भी बैंक है उसको यहाँ पे अपना जो बीमा है वो कराना आवश्यक है, ठीक। कवर की गई जमा राशियों के प्रकार, क्या-क्या चीज़ कवर की जा सकती है। जमा राशियों को छोड़कर सभी बैंकों की बचत, सावधि, चालू, आवर्ती सभी का बीमा किया जाता है। इसके लिए ये मतलब एक बी टू बी बिजनेस है, है ना। ये B to B business to business वाला ये खेल है। यहाँ पे ये आपका बीमा नहीं करती है, ये आपके बैंक का बीमा करती है, ठीक है ना। आपने अपना बीमा एल आई सी और जितनी ज़्यादा सारी कंपनियाँ हैं उन सब में करा के रखते हैं। वैसे ही बैंक को अगर कोई नुकसान होता है, क्रेडिट सोसाइटी को अगर किसी तरीके का नुकसान होता है, तो उसका जो बीमा है वो किसके पास रहेगा? वो उसका बीमा रहेगा इसके पास, है ना, D I G, D I C G C के पास। समझ आया?
और क्या चीज़ को ये कवर करता है? विदेशी सरकारों की जमा राशियाँ, जो विदेशी सरकार अपना जमा करती है वो, केंद्र और राज्य सरकारों की जमा राशियाँ भी इसके अंदर वो रहती हैं। फिर अंतर बैंक जमा राशि होती है, राज्य भूमि विकास बैंकों की, राज्य सहकारी बैंकों की जो जमा राशि हैं वो भी इसके अंतर्गत क्रेडिट, उसमें जो क्रेडिट गारंटी के अंदर रहती है, उनका बीमा रहता है। भारत के बाहर किसी भी जमा राशि की कोई किसी भारत के बाहर प्राप्त किसी भी जमा राशि पर शेष कोई भी राशि, ये चीज़ भी यहाँ पे जीवन बीमा सॉरी बीमा के अंतर्गत कवर की जाती है। फिर देखते हैं कि कोई राशि जिसे निगम द्वारा आरबीआई की पिछली मंजूरी के साथ विशेष रूप से छूट दी गई है, ये भी यहाँ पे इस बीमा के द्वारा कवर की जा जाती है, जिसको आरबीआई स्पेशल प्रोविज़न के तहत अपना मंजूरी दे देता है। ठीक है ना, ये सारा चीज़। तो इसको फंड, इसका फंड कहाँ से कहाँ से आता है? निम्नलिखित निधियों का रखरखाव करता है। क्या क्या फंड है? पहला जीवन बीमा कोष, दूसरा क्रेडिट गारंटी फंड और तीसरा सामान्य निधि। तीन प्रकार के फंड उसके पास होते हैं, है ना। अब तीन प्रकार के फंड को वो काम कैसे करता है ये चीज़ देखो। पहले दो जो हैं ये मतलब जमा बीमा कोष और क्रेडिट गारंटी, बीमा प्रीमियम और प्राप्त गारंटी शुल्क द्वारा वित्त पोषित होता है और संबंधित दावों के निपटान के लिए उपयोग किया जाता है। ठीक है, जो सामान्य निधि है इसका उपयोग निगम की स्थापना और उसके सदस्यों के प्रशासनिक खर्चे, जो वेतन वगैरह देना है उसके लिए किया जाता है। तीन प्रकार का फंड उसके पास होता है, जमा बीमा कोष, क्रेडिट गारंटी फंड और सामान्य निधि। सामान्य निधि लोगों को वेतन देने के काम आता है। ठीक है, अब इसमें जो रिसेंट चेंजेस हुए हैं वो क्या हुआ है वो चीज़ देख लो। रिसेंट चेंज जो हुआ है ये जमा बीमा और ऋण गारंटी ऋण गारंटी अधिनियम विधेयक 2021 को मंजूरी दिया गया है। ये विधेयक आप लोग दो तीन साल पहले देखे होंगे, एक लक्ष्मी विलास बैंक बोल के था, है ना, लक्ष्मी विलास बैंक बोल के कोई बैंक था जो महाराष्ट्र में था। तो इस बैंक के पूरे दिवालिया होने की वो हो गई थी, परिस्थिति आ गई थी, है ना। तो इसी बैंक को फिर बाद में आ, क्या बोलते हैं, भारत पे या फ़ोन पे किसी ने ख़रीदा है, है ना। तो ये चीज़ आप लोग देखते हैं। तो वो जो चीज़ है कि ये बैंक जब डूबा तो उसके डूबने से उसके खातेदार लोग मुंबई में बहुत हंगामा हुआ था इस चीज़ को लेके, है ना। तो ये जो हंगामा हुआ तो इस चीज़ को इंश्योर करने के लिए यहाँ पे वापस से जो जमा बीमा और ऋण गारंटी नियम है इसके अंदर संशोधन हुआ है। तो ये संशोधन है, ये जो विधेयक है जो संशोधन हुआ उसके अंतर्गत उस चीज़ को देखते हैं क्या है। क्या बोला कि अब ये इसका जो कवरेज है वो क्या करेगा कि बैंकिंग प्रणाली में जमाकर्ताओं के 98.3 परसेंट और जमा मूल्य के 50.9 परसेंट हिस्से को कवर करेगा, है ना। फिर जो कि वैश्विक स्तर पर क्रमशः 80 प्रतिशत और 20 से 30 प्रतिशत से अधिक है, ये चीज़ बोल रहा है, इसका कोई ज़रूरत नहीं। ये बोल रहा है कि कोई जमा करने वाला है तो जमाकर्ता का 98 परसेंट और जमा मूल्य का 50.9 परसेंट के हिस्से को कवर कर सकता है, ठीक है ना।
इसके तहत सभी प्रकार के बैंक शामिल होंगे, जिसमें क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक और सहकारी बैंक भी शामिल है। यह पहले से ही अधिस्थगन की स्थिति में मौजूद बैंकों के साथ साथ भविष्य में अधिस्थगन के तहत आने वाले बैंकों को भी कवर करेगा। जो पहले से ऑलरेडी इस्टेब्लिश्ड हैं उन बैंक को भी, और जो भविष्य में स्थापित किए जाएंगे वो बैंक को भी इसमें कवर किया जाएगा। ऋण के भुगतान में देरी के कानून से अधिकृत अवधि है, है ना। ये जो ऋण भुगतान में जो देरी करते हैं तो इसके लिए भी जो कानूनन जो कार्रवाई है वो ये करने के लिए इसमें इस अधिनियम में बोला गया है। बीमा कवर क्या करेगा? भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा लगाए गए स्थगन के तहत बैंक आगमन की स्थिति में 90 दिनों के भीतर एक खाता धारक को 5 लाख रुपए तक की धनराशि प्रदान करेगा। दूसरा क्या है कि पहले खाता धारकों को अपनी जमा राशि प्राप्त करने के लिए एक ऋणदाता के परिसमापन या पुनर्गठन का वर्षों तक इंतजार करना पड़ता था, जो कि डिफ़ॉल्ट गतिविधियों के विरुद्ध बीमित होते थे, ठीक है ना। इसको अब क्या बोला कि 90 दिन के भीतर आप एक खाता धारक को 5 लाख रुपए तक की धनराशि देंगे, जो भी उसका जमा होगा उसके हिसाब से। 5 लाख रुपए का जीमा जीवन बीमा कवर वर्ष 2020 में 1 लाख रुपए से बढ़ा दिया गया था, ठीक है ना। तो 2020 में इस चीज़ को और बढ़ा दिया गया था और जो 1 लाख रुपए बढ़ा था वो चीज़ है ये। टोटल अभी 5 लाख ही है, ठीक है ना। बैंकों में ग्राहक सेवा पर दामोदरन समिति ने कैप में 5 लाख रुपए में आय के बढ़ते स्तर और व्यक्तिगत बैंक जमाओं के बढ़ते आकार के कारण 5 गुना वृद्धि की सिफारिश की थी। ये जो दामोदरन समिति है इस 5 लाख को बढ़ाने के के लिए सिफारिश किया था और ये 5 लाख जो 5 गुना वृद्धि करने के लिए बोला था, ठीक है ना। बैंक के स्थगन के तहत रखे जाने के पहले 45 दिनों के भीतर DICGC जमा खातों से संबंधित सभी जानकारी एकत्र करेगा। अगले 45 दिनों में यह जानकारी की समीक्षा करेगा और जमाकर्ताओं की उनकी धनराशि अधिकतम 90 दिनों के भीतर चुकाएगा। अगर कोई बैंक दिवालिया हो जाता है तो उसके जो बैंक की जो जमा राशि है वो यहाँ से आप लोग को मिलती है 90 दिन के अंदर। पहले 45 दिन में जानकारी एकत्र होती है और बाद के 45 दिन में पूरी समीक्षा होने के बाद 90 दिन के अंदर पूरा पैसा आपको मिल जाता है। बीमा प्रीमियम क्या होता है? यह जमा बीमा प्रीमियम को तुरंत 20% और अधिकतम 50% तक बढ़ाने की अनुमति देता है। प्रीमियम का भुगतान बैंकों द्वारा DICGC को किया जाता है। बीमित बैंक पिछले छह माही के अंत में अपनी जमा राशि के आधार पर प्रत्येक वित्तीय छमाही की शुरुआत से दो महीने के भीतर अर्धवार्षिक रूप से निगम को अग्रिम बीमा प्रीमियम भुगतान करती है। ठीक है क्या? छः महीने का अर्धवार्षिक रूप से आप पेमेंट कर दो बीमा का। ठीक, फिर बोल रहा है कि इसे प्रत्येक सौ रुपये जमा करने के लिए दस पैसे से बढ़कर बारह पैसे कर दिया गया है और पंद्रह पैसे की सीमा लगाई गई है। इतना ही आप जमा कर सकते हैं, ऐसा कुछ है, है ना। फिर आप लोगों को ये क्या बोलता है कि ये केवल एक सक्षम प्रावधान है जो कि देय प्रीमियम में वृद्धि के निर्धारण हेतु आरबीआई के साथ परामर्श करना होगा और सरकार की मंजूरी आवश्यकता होती है। क्या बोल रहा है कि जो प्रीमियम जो दिया जा रहा है इसके लिए आरबीआई से भी आपको सलाह लेना पड़ेगा, है ना, और सरकार की भी मंजूरी होनी आवश्यक है। सरकार बोल सरकार बोलेगी कि इतना नहीं होना चाहिए तो फिर नहीं होना चाहिए, ये वाला चीज़ है। ये आपका बीमा प्रीमियम का चीज़ है। इसमें से आपको जो इम्पोर्टेंट जो पूछा जाता है वो आप लोगों को ये वाला टॉपिक आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है, है ना। फिर आप लोगों को ये जो इसका बैंक का जो जमा राशि है इसके प्रकार क्या क्या होंगे, ये प्रकार आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, कवर क्या क्या करेगा, ठीक। फिर इसकी स्थापना आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है और लास्ट में इसका हिस्ट्री जो दिया हुआ है ये हिस्ट्री आप लोगों के लिए आवश्यक हो जाता है। हिस्ट्री अगर आप लोग बोलेंगे तो मैं पढ़ देता हूँ, हालांकि ये चीज़ आप लोग खुद से पढ़ सकते हैं। 1948 में बंगाल में बैंकिंग संकट के बाद पहली बार बैंक में रखा गया जमा राशियों को बीमा करने के संकल्पना पर ध्यान दिया गया। उन्नीस सौ उनचास में इस विषय पर पुनर्विचार किया गया, है ना, परंतु रिजर्व बैंक द्वारा पर्याप्त व्यवस्थाएं सुनिश्चित करने के लिए इसे स्थगित कर दिया गया। 1950 में ग्रामीण बैंकिंग जांच समिति ने इस संकल्पना का समर्थन किया और 1960 में पलाई सेंट्रल बैंक लिमिटेड और लक्ष्मी बैंक लिमिटेड के विफल हो जाने के बाद रिजर्व बैंक और केंद्र सरकार द्वारा जमा राशियों को बीमा करने के संबंध में गंभीरतापूर्वक विचार किया गया। 21 अगस्त 1961 को संसद में निक्षेप बीमा निगम बिल प्रस्तुत हुआ। संसद द्वारा इसे पारित किए जाने के बाद 7 दिसंबर 1961 में इस बिल को राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त हुई और 1 जनवरी उन्नीस सौ से निक्षेप बीमा अधिनियम 1961 लागू हुआ। प्रारंभ में जमा बीमा स्कीम मात्र कार्यकारी वाणिज्यिक बैंकों तक ही लागू था। अभी हम जो बैंक जमा करते हैं वो वाणिज्यिक बैंक है, सहकारी बैंक है, ये सब चीज़ बैंक के अलग अलग प्रकार हैं, उसमें भी देखना रहे, है ना। तो दोनों पे निर्भर करता है ये। एक मिनट रुक जाओ, मैं पानी पी लेता हूँ। वाणिज्यिक बैंकों तक लागू था। इसमें भारतीय स्टेट बैंक और इसके सहायक बैंक तथा अन्य वाणिज्य बैंक और भारत में कार्यरत विदेशी बैंकों की शाखाएं भी सम्मिलित थी। आगे इसको देखते हैं तो आगे क्या लिखता है कि निक्षेप बीमा निगम अधिनियम उन्नीस सौ अड़सठ के अधिनियम के बाद निगम से यह अपेक्षित था कि वह अधिनियम की धारा तेरह ए के प्रावधान के तहत पात्र सहकारी बैंकों को बीमाकृत बैंकों के रूप में पंजीकृत करे। ऐसे राज्य में जहां पात्र सहकारी बैंक है, वह चाहे वह राज्य सहकारी बैंक हो या मध्यवर्ती सहकारी बैंक, ये क्या लिखा है, निबी प्रगानी अधिनियम, ये चीज़ कुछ अलग होगा, इसको हम यहाँ पे से हटा देंगे। ये चीज़ एक्चुअली मैंने जो इसका कंटेंट लिया ये मैंने इसकी साइट से उठा लिया है ना, जो क्रेडिट गारंटी अधिनियम है उसकी साइट से उठा लिया, तो ये चीज़ की नॉलेज नहीं है अभी, इस चीज़ को मैं स्किप कर रहा हूँ। के अपेक्षा अनुसार अपने सहकारी समिति अधिनियम में इस आशय से संशोधित करते हुए समर्थकारी कानून पारित किया। ठीक है, पारित किया, तो फिर यहाँ पे कोई भी चीज़ हमारे लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। आगे बढ़ते हैं तो इसमें आगे और क्या दिखता है कि 1960 में एक ऋण गारंटी योजना तैयार की गई रिजर्व बैंक के परामर्श से। रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 की धारा सत्रह ग्यारह ए के तहत केंद्र सरकार के एजेंट के रूप में स्कीम का संचालन रिजर्व बैंक को सौंपा गया। बैंकों और अन्य ऋण संस्थानों द्वारा लघु उद्योगों को स्वीकृत अग्रिमों की गारंटी प्रदान करने हेतु ऋण गारंटी संगठन के रूप में प्राधिकृत किया गया। 31 मार्च 1981 तक स्कीम का परिचालन रिजर्व बैंक ने किया। 14 जनवरी 1971 को भारतीय ऋण गारंटी निगम नामक एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी भी प्रारंभ की गई। भारतीय ऋण गारंटी निगम लिमिटेड द्वारा प्रारंभ की गई ऋण गारंटी स्कीमों का प्रधान उद्देश्य था प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्रों के अंतर्गत शामिल लघु और जरूर जरूरतमंद उधारकर्ताओं को ऋण संस्थाओं द्वारा स्वीकृत ऋणों और अग्रिमों की गारंटी सुरक्षा प्रदान करना। इससे क्या हुआ कि अब तक जो उपेक्षित क्षेत्र हैं, विशेषकर उद्योगोत्तर क्रियाकलापों से संबद्ध समाज के कमजोर वर्गों की ऋण आवश्यकताओं को पूरा करने हेतु प्रोत्साहित किया गया। जमा बीमा और ऋण गारंटी के कार्यों को समेकित करने के उद्देश्य से दोनों संगठनों को 15 जुलाई 1978 के निक्षेप बीमा और प्रत्यय गारंटी निगम अस्तित्व में आया। दोनों संगठन को मिला लिया गया, ठीक है ना, जमा बीमा के लिए। तो 15 जुलाई 1978 को निक्षेप बीमा और प्रत्यक्ष गारंटी निगम अस्तित्व में आया है। ये चीज़ आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा उनके हिसाब से, बैंक के हिसाब से। ऊपर में ये दोनों मिला तो है, ये चीज़ मैं बताया, लेकिन डेट नहीं बताया था। तो 15 जुलाई आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। फिर क्या है, इसके परिणाम स्वरूप जमा बीमा अधिनियम 1961 का नाम बदलकर निक्षेप बीमा और प्रत्यक्ष गारंटी अधिनियम 1961 किया गया। ठीक है, 1 अप्रैल 1981 से निगम ने भारत सरकार निगम ने भारत सरकार की ऋण गारंटी स्कीम के रद्द हो जाने के बाद लघु उद्योगों को स्वीकृत ऋण को भी गारंटी प्रदान की। भारतीय रिजर्व बैंक की परिभाषा के अनुसार 1 अप्रैल उन्नीस सौ नवासी से समग्र प्राथमिकता प्राप्त क्षेत्र को गारंटी सुरक्षा प्रदान कर की जाने लगी। दिनांक 1 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे से सभी आवास ऋणों को निगम की सुरक्षा गारंटी के परिधि से निकाल दिया गया। ठीक है ना, तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट अब है तो है, नहीं तो है, पता नहीं इसके लिए क्या होगा। तो ये चीज़ आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट तो नहीं लग रहा है मेरे को, है ना। बाकी अब जो भी है ये आप लोगों को वेबसाइट से ही निकाला गया था, जो क्रेडिट गारंटी निगम का जो वेबसाइट है वहीं से ये सारी जो इतिहास है इसका निकल के आया था। तो इतिहास आप लोगों के समक्ष जैसा का तैसा प्रस्तुत कर दिया गया है। जो चीज़ मुझे यहाँ पे समझ नहीं आई वो चीज़ मैंने आप लोगों को बता भी दिया कि ये चीज़ मेरे नॉलेज का नहीं है, तो ये वाला चीज़ यहाँ पे मेरे नॉलेज का नहीं था तो इसको मैंने बताया नहीं है, ठीक है ना। जिसको समझ आए कमेंट कर देना और जो भी डाउट होगा पूछ लेना। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।